Sumbul को मिले मंडली के धोखे से अभी भी नाराज है Sumbul. दरअसल आज सुबह सुबह Sumbul के चेहरे की उदासी ये साफ बयां कर रही थी कि Sumbul अभी भी Mandali से नाराज है। उसने इस बात की उम्मीद नहीं की थी कि उसकी Mandali उसे ही धोखा दे देगी। कल टिकट टू फिनाले में जब प्रियंका और निमृत में से Mandali को एक को चुनना था तो Mandali में से किसी ने भी Sumbul का जिक्र तक नहीं किया और इस बात से काफ़ी ज़्यादा उदास दिख रही हैं Sumbul Touqeer Khan. कल भी हमने देखा कि वो बेहद उदास थी और किसी से भी बात नहीं कर रही थी। ऐसे में शिव भी ये बोलते नजर आए कि उसकी उदासी जो है जायज़ है, लेकिन कल जब शिव को कन्फेशन रूम में बुलाया गया उसने ये बात साफ जाहिर कर दी कि उसके लिए निमृत प्रायोरिटी है लेकिन Sumbul नहीं। और कल स्टैन को भी जब मौका मिला और प्रियंका ने उसे बार-बार यही समझाने की कोशिश की कि Sumbul जो है वो अभी तक बहुत बार नॉमिनेट हुई है, अगर उसे एक बार टिकट टू फिनाले मिल भी जाए तो क्या प्रॉब्लम होगी, पर Mandali इस बात को लेकर नहीं मानी और Sumbul इस बात से काफ़ी ज़्यादा उदास दिखी कि उसे ये बात वाकई में समझ में आ गई है कि उसके साथ जो है उसकी Mandali नहीं है। उसको जो है Mandali से जो प्यार मिला वो सिर्फ दिखावे का था, क्योंकि अगर वाकई में दिल से प्यार होता और दिल से वो उसके लिए सोचते तो कल उसके लिए कोई ना कोई खड़ा ज़रूर होता। एक बात तो है कि अब Sumbul की ये जो उदासी कल हमने एपिसोड में देखी, वही उदासी आज देखने को मिल रही थी। तो क्या अब Sumbul भले ही शो के आखिर में सही, लेकिन उसकी आंखें खुल गई हैं। उसे ये पता चल गया है कि Bigg Boss ऐसी जगह नहीं जहां जाकर आप दोस्त बनाएं। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे, कमेंट करके ज़रूर बताएं। क्या आपको भी लगता है कि Sumbul के साथ वाकई में धोखा हुआ? अपनी राय ज़रूर रखें।